Pakistan में इमरान सरकार गिर गई है, लेकिन इस्लामाबाद में आज भी सियासी हलचल तेज है। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर जो Pakistan से सामने आ रही है वो ये कि इमरान सरकार के गिरने का नोटिफिकेशन अब तक जारी नहीं हुआ है। अभी तक ये तय नहीं हो पाया है कि नोटिफिकेशन कौन जारी करेगा। Pakistan के राष्ट्रपति कानूनी एक्सपर्ट से इस मामले में राय ले रहे हैं। तो वहीं कल देर रात अविश्वास प्रस्ताव पर वोटिंग के बाद इमरान की सरकार गिर गई। हार तय देखकर वोटिंग से पहले ही इमरान खान पी एम आवास छोड़कर हेलीकॉप्टर से अपने घर बनीगाला के लिए रवाना हो गए। बार बार वोटिंग टालने वाले स्पीकर और एक हफ्ते पहले अविश्वास प्रस्ताव खारिज करने वाले डेप्यूटी स्पीकर ने इस्तीफा दे दिया। पी एम एल एन के अयाज सिद्दीकी को नया स्पीकर मनोनीत किया गया। कल दोपहर ढाई बजे नेशनल असेंबली की कार्यवाही फिर शुरू होगी और नया प्रधानमंत्री तब चुना जाएगा।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India T V news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।